रूस ने पश्चिमी देशों की ओर से लगाए गए तमाम प्रतिबंधों के बावजूद कच्चे तेल का रिकॉर्ड निर्यात किया है। जी हाँ, रिपोर्ट्स की माने तो रूस ने अगस्त में एक सौ साठ मिलियन बैरल का रिकॉर्ड निर्यात किया है। सर, तमाम कोशिशों के बाद, तमाम प्रतिबंधों के बाद, अटलांटिक के दोनों तरफ से प्रतिबंध लगाए गए, अमेरिका ने, यूरोप ने, सबने लगा लिया, फिर इतना बड़ा रिकॉर्ड निर्यात कैसे हुआ?
रूस ने प्रतिबंधों की पूरी व्यवस्था को किस तरह से तोड़ा, अब ये अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में चर्चा का विषय है और इसके फॉलोअप के तौर पर अमेरिका और बाकी प्रतिबंध लगाने वाले देशों ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी। International Institute of International Finance, Refinitiv और जो दुनिया में में जो ट्रेड को और ख़ासतौर से ऑयल के ट्रेड को करीब से देखने वाली फर्म्स हैं, उन्होंने जो डेटा दिया है उस हिसाब से रूस ने के अंतर्राष्ट्रीय बाजार में प्रतिबंधों के बावजूद उसका तेल पहुंचाने के दो जरिए थे। रूस की तेल कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया गया था, पर वो तेल कंपनियां दुनिया के एजेंट्स को अपना तेल बेच रही थीं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण काम किया ग्रीस की शिपिंग लाइंस ने। ग्रीस की शिपिंग लाइंस ने Russia से तेल उठाया और उसे अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में पहुंचाया। और तभी जब हम यहाँ बात करते थे दो तीन महीने पहले कि रिलायंस या नायरा या दुनिया के देश प्रतिबंध के बाद भी रूस का तेल हासिल कैसे कर रहे हैं, तो हम मनी सेंटर में आपको बता रहे हैं कि तेल ग्रीस की एयरलाइंस, ग्रीस ग्रीस की शिपिंग लाइंस के की तरफ से आता था। और अब ये चीज़ें खुलकर सामने आ रही हैं। एक सौ साठ मिलियन बैरल का अगस्त में रिकॉर्ड एक्सपोर्ट किया गया रूस का, जबकि हम पूरी दुनिया में रूस के तेल पर पाबंदी की घोषणाएं और खबरें देख रहे थे। इसके आ, आ, साथ जो अल, अलग अलग शिपिंग ट्रैकर वेबसाइट्स हैं, जो अलग अलग शिपिंग शिपिंग ट्रैकर कंपनियां हैं, जिसमें स्विट्जरलैंड की आ, आ, की, की विटॉल है, ग्लेनकोर है, गनवोर है, जो शिपिंग के ट्रेड के डेटा को करीब से समझती हैं या देखती हैं, उन्होंने भी ये बताया कि रूस के तेल पर प्रतिबंध के बाद भी रूस का तेल बाजारों में पहुंचता रहा और दुनिया में में बिकता रहा। एक और चीज निकलकर सामने आ रही है कि कई सारी कंपनियों ने प्रतिबंध के बाद, जैसे ट्राइफिगोरिया ने कहा कि प्रतिबंध के बाद उसने रूस की कंपनियों से तेल खरीदना तो बंद कर दिया, पर एजेंट से तेल खरीदते रहे और वो तेल अब घूमकर बाजार में आया।
खरीद रहे हैं।
और इसलिए पूरी दुनिया में हलचल है कि हमने अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इतने सख्त प्रतिबंधों के बाद भी रूस के तेल को आसानी से तैरते हुए रूस के तटों से निकलकर पूरा यूरोप क्रॉस करते हुए भारत और चीन तक आते हुए देखा है।
सर, क्या यही वजह है कि अब अमेरिका और तेजी से आगे बढ़ रहा है प्राइस कैपिंग के लिए?
हाँ, इसीलिए प्राइस कैपिंग का अभी कल ही परसों में अमेरिकन अमेरिकी प्रशासन का बयान आया है कि आ, अमेरिका में आ, अमेरिका और बाकी देश मिलकर रूस के तेल पर जो प्राइस कैपिंग का प्रस्ताव है उसे तेजी से आगे बढ़ाएंगे। इस पर निगाहें सबकी हैं दुनिया के देशों की, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों को यह पता है कि सारी कोशिशों के बाद भी रूस ने डिस्काउंट का फ़ायदा उठाकर बीस डॉलर सस्ता तेल औसतन रूस ने दुनिया के बाजारों में बेचा, जो कि ब्रेंट के ब्रेंट जब सौ था, एक सौ दस था या नब्बे पचानवे था, उससे बीस डॉलर सस्ता था।
दिया है।
और वो उस बीस डॉलर सस्ते तेल के कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में तेल की कमी नहीं हुई, रूस को उसका पैसा मिलता रहा जो माना जाता है कि उसने युद्ध के फिनांस में या वार के फिनांस में इस्तेमाल किया है। अब जेनेट येलन ने, जो कि यू एस की वित्त मंत्री हैं, ट्रेजरी सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा है कि जी सेवन देश प्राइस कैपिंग एग्रीमेंट पर जल्द ही दस्तखत करेंगे। अभी ये नहीं कहा गया है कि प्राइस कैपिंग एग्रीमेंट में प्राइस कैप क्या होगा, पर जो संकेत हमें मिल रहे हैं उस हिसाब से रूस को आ, शायद आधी कीमत पर, जो बाजार का मूल्य होगा उस समय गिवन टाइम पर, उससे आधी कीमत पर तेल बेचने के लिए कहा जाएगा। यानी आज अगर हम माने कि बाजार में पचानवे डॉलर के आसपास या नब्बे या छियानवे डॉलर के आसपास कच्चे तेल की कीमत है, ब्रेंट की कीमत है, तो उससे आधी कीमत पर रूस को हाँ रूस को तेल बेचने के लिए कहा जाएगा।
छियालीस डॉलर के आसपास।
और वो आधी कीमत से बाजार में तेल की आपूर्ति नहीं रुकेगी, पर रूस को होने वाला मुनाफा कम हो जाएगा, जिसके कारण रूस युद्ध के के साजो सामान में अपना निवेश नहीं कर सकेगा। अब जबकि ये आंकड़े सामने आ रहे हैं कि रूस ने रिकॉर्ड एक्सपोर्ट किया है, रूस का तेल रोके नहीं रुका, भले इस पर प्रतिबंध लगाया गया है, तो अब ये पेशबंदी ज़्यादा तेजी से शुरू होगी कि कैसे इसे रोका जा सके, और इस पर निगाह दुनिया के सबसे बड़े तेल कार्टेल की सबसे करीब से रहेगी।
इस बीच एक चीज़ और हुई, रूस का निर्यात तो बढ़ा, लेकिन रूस से भारत को कच्चे तेल की सप्लाई में लगातार कमी देखने को मिली। एनर्जी कार्गो ट्रैकर कंपनी Vortexa के आंकड़े बताते हैं कि अगस्त के दौरान रूस से भारत को रोजाना सात दशमलव तीन आठ लाख बैरल क्रूड ऑयल सप्लाई हुआ, जो जुलाई के दौरान हुई सप्लाई के मुकाबले अट्ठारह फीसद और जून के मुकाबले पच्चीस फीसद कम है। आंकड़े ये भी बताते हैं कि सऊदी अरब और इराक एक बार फिर भारत को कच्चे तेल की सप्लाई के मामले में रूस से आगे निकल गए। अगस्त के दौरान भारत में आयात हुए कच्चे तेल में सऊदी अरब की जो हिस्सेदारी थी वो बीस फीसद से ज़्यादा, बीस दशमलव आठ फीसद, इराक की भी बीस दशमलव छः फीसद रही, जबकि रूस के तेल की हिस्सेदारी घटकर अट्ठारह दशमलव दो फीसद हो गई। इनके अलावा यू ए ई की हिस्सेदारी साढ़े आठ फीसद के आसपास और अमेरिका से आने वाले तेल की हिस्सेदारी साढ़े चार फीसद के आसपास, चार पॉइंट सात परसेंट के आसपास रही है। सर, भारत को निर्यात में क्यों कमी आई फिर? रूस तो रूस तो सस्ता तेल भारत को भी दे रहा था।
ये खबर आज हमारे सामने आई और इसमें भारत के ट्रेड डेटा इसे सपोर्ट करेंगे कि नहीं हमें नहीं पता, लेकिन एक अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र एजेंसी ने बताया कि इराक से भारत को आने वाले तेल तेल के आ, का जो इराक से तेल को निर्यात था या भारत का आयात था, वो रूस से आगे निकल गया। हालांकि पिछले दो महीने से करीब करीब हम इन खबरों को करीब से देख रहे हैं शुभम कि अब आ, रूस से आने वाले तेल के इम्पोर्ट में कमी आई और ये कमी उस दिन से आई जब से भारत में विंडफॉल टैक्स लगना शुरू हुआ, आप उससे भी जोड़ सकते हैं। पर खबर यह है कि इराक ने अंतर्राष्ट्रीय तेल बाजार में रूस के ऑयल को भी अंडरकट किया है। माना जा रहा है कि करीब नौ से दस डॉलर सस्ता तेल इराक अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में दे रहा है और जिसका फायदा उन देशों को मिल रहा है जो अभी तक रूस का तेल खरीद रहे थे। और इसलिए भारत के ऑयल इंपोर्ट बास्केट का स्ट्रक्चर फिर एक बार बदला, रूस पीछे निकल गया और इराक और सऊदी अरब आगे आ गया। हालांकि सऊदी अरब के साथ सऊदी अरब ने अपनी कीमतें ऊपर रखी हैं, लेकिन सऊदी अरब आपूर्ति की दृष्टि से भारत के लिए सबसे सुविधाजनक बाजार और सबसे करीब का बाजार है, तो भारत में अभी भी रूस से आपूर्ति होने के बाद भी सऊदी अरब की हिस्सेदारी भारत के तेल आयात में सबसे बड़ी है, तो बनी हुई। जिस तरह से अगर आप तेल बाजार में देखिए तो बहुत ही दिलचस्प पेशबंदी जैसी दिखाई दे रही है। एक और प्लेयर ऑयल मार्केट में आ गया है और वो वो प्लेयर इराक है, जिस जो Vortexa की रिपोर्ट बताती है। पर यहाँ शुभम में सबसे बड़ी आश्चर्यजनक बात मुझे इस पूरी प्रक्रिया, पूरे गतिविधि में लगती है कि अगर आप इन सारे आंकड़ों को, रेफिनेटिव का आंकड़ा, Vortexa का आंकड़ा या बाकी जो डेटा हमारे पास आ रहा है उसे करीब से देखें तो बाजार में तेल की आपूर्ति में कोई कमी नहीं थी, बाजार में पर्याप्त तेल की आपूर्ति थी, उसके बाद भी कीमतें सौ सौ डॉलर के आसपास बनी।
बिल्कुल यही मेरा अगला सवाल था सर कि उसके बाद भी क्यों नहीं हुई, कि हमने देखा लंबे समय के बाद सौ के ऊपर कीमतें पहुंची फिर से, अगर इतनी सप्लाई चारों तरफ से आ रही थी तो फिर कीमतें क्यों नहीं घटी?
हाँ हाँ, ये चीज़ समझना ज़रूरी है कि इसका मतलब यह है कि ओपेक देश उतना उत्पादन नहीं कर रहे थे जितना उत्पादन उनसे कहा गया था। इसको हम बार बार रिपोर्ट कर रहे हैं कि ओपेक देश में कई सारे प्रमुख ओपेक देश अपने उत्पादन में कमी कर रहे थे, और या फिर आंकड़े हमें बाद में मिलेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कई देशों ने, शायद चाइना जैसे देशों ने आ, इस पूरे पूरे ऊहापोह असमंजस के दौर में तेल की बड़ी खरीद की है और अपने यहाँ बड़े स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स तैयार किए हैं। क्योंकि अगर अर्थव्यवस्था में मंदी थी, लॉकडाउन था, उसके बाद इकोनॉमी में ग्रोथ नहीं थी और ऑयल की सप्लाई पूरी तरह से थी, तो फिर तेल की कीमतों का नब्बे पचानवे या सौ डॉलर पर रहने का भी कोई तर्क नहीं दिखता। लेकिन यहाँ से आ, कुछ जो नए आंकड़े हमारे सामने निकल कर आएंगे उनसे हमें समझ में आएगा कि आगे क्या होने वाला है।